नमस्कार, News Danka में मैं महेश विचारे आप सभी का स्वागत करता हूँ। मित्रों, आज हम इस वार्तालाप में हमारे जो दो दोस्त हैं उनसे हम बात करने वाले हैं, जो कि एक महत्वपूर्ण विषय है जिस पर हम उनसे सवाल जवाब करेंगे और बहुत कुछ जानना चाहेंगे। तो विषय ये है कि हाल ही में एक हैदराबाद में अधिवक्ता परिषद का आयोजन किया गया था अखिल भारतीय स्तर पर, और उसमें सुप्रीम कोर्ट के जज अब्दुल नजीर, जिन्होंने एक महत्वपूर्ण बात की, उन्होंने कहा कि प्राचीन न्यायशास्त्र जो है उसका महत्व उन्होंने बताया, और ये प्राचीन न्यायशास्त्र जो है उसका आज हमें स्वीकार करना चाहिए और जो पाश्चिमात्य न्याय पद्धति है उसको हमें छोड़ देना चाहिए। इसी बारे में हम आज बात करने वाले हैं। उसके लिए हमारे साथ हैं एडवोकेट राजीव पांडे जी और एडवोकेट विशाल गुप्ता जी। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है News Danka में।
Thank you Mahesh ji, thank you for having me.
Advocate Rajiv Pandey ji हैं, वो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं और भाजपा के महाराष्ट्र के प्रवक्ता भी हैं। तो और एडवोकेट विशाल गुप्ता जी जो है वो एक कंप्यूटर इंजीनियर है, लेकिन वो मुंबई हाई कोर्ट में क्रिमिनल साइड लॉयर के तौर पे प्रैक्टिस करते हैं। और इससे भी और एक जानकारी कि वो उन्होंने सात किताबें भी लिखी हैं और वो अमेजन पे बहुत चली हैं किताबें, पढ़ी जा रही हैं। तो आज इन दोनों मान्यवरों से हम रूबरू करेंगे और जानना चाहेंगे जो विषय मैंने शुरू में बताया उसके बारे में। राजीव जी, मैं आपसे शुरुआत करता हूं कि अब्दुल नजीर जो कि जज है सुप्रीम कोर्ट के, जिन्होंने उस हैदराबाद के अखिल भारतीय परिषद में जो अधिवक्ता की परिषद थी उसमें जिक्र किया कि प्राचीन जो न्यायशास्त्र है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसका आज हमें स्वीकार करना चाहिए और जो पाश्चिमात्य या वेस्टर्नाइज जो न्यायशास्त्र है उसे हमें छोड़ देना चाहिए। तो क्या कहेंगे इसके बारे में, इनकी आपकी क्या राय है इसके बारे में?
नहीं, देखिए, जो उन्होंने कहा है नजीर साहब ने, जो सुप्रीम कोर्ट के एक्स जस्टिस हैं, वो बहुत सारे लोगों ने इस पर बात की है कि जब देश आजाद हुआ, देखिए हमारे ऊपर करीब 200-250 का जो शासन काल था उसमें उन्होंने न केवल शासन किया बल्कि उन्होंने अपनी जो शासन पद्धति थी उसको भी डाला। उन्होंने जो मैकाले की थियरी है कि किस प्रकार से हमको यहाँ लोगों का निर्माण करना है, जो उनके हित में था, उस प्रकार से काम हुआ। और जब देश आजाद हुआ तो अगर आप महात्मा गांधी जी की भी थ्योरी देख लीजिए, जो उनकी थ्योरी है वो डीकोलोनाइजिंग माइंड की बात है, हमारे इकोनॉमिक्स की बात है और हमारे अर्थशास्त्र की बात है।
अर्थ जो उनकी उनका जो इकोनॉमिक मॉडल है, वो ग्राम स्वराज की बात नहीं करते तो गांधी जी ने ग्राम स्वराज की बात की। वीर सावरकर जी ने जो बात की, वो हमारे हिसाब से बात की, क्योंकि उन्होंने भी अर्थशास्त्र पर भी लिखा न्यायशास्त्र पर भी लिखा। तो ये नजीर साहब के इस स्टेटमेंट से, अधिवक्ता परिषद के स्टेटमेंट से अब ये डिबेट जो है, ये फिर से आया और इसीलिए आज आप भी इस विषय पर बात कर रहे हैं। देखिए, अगर आप भारत में जो कानून है, अगर आप देखेंगे तो संविधान तो हमने नया बनाया 1950 में हमने लागू भी किया, लेकिन दूसरे जो कानून है, जैसे हमारा आईपीसी है, वो बहुत पुराना है, आज़ादी के बहुत पहले है, इवन एविडेंस एक्ट है, बहुत सारे कानून। और लास्ट सेवन इयर्स में जो मैं देख रहा हूँ कि जो अभी की जो सरकार है वो बहुत सारे कानून को बदलने की कोशिश कर रही है, जो ऑब्सोलीट लॉज है उसको हटा भी रही है। इस पर मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि जो नजीर साहब कहना चाह रहे हैं, क्योंकि मैं इस भाषण को तो नहीं सुना, लेकिन मैं अभी ज़रूर सुनूँगा उसको, उस भाषण को मैं मंगवा करके, क्योंकि मैं अधिवक्ता परिषद के साथ जुड़ा भी रहा हूँ। तो उसमें उनका ये, ये, ये सिस्टम है कि जो हमारे यहाँ जो कानून बनाने की प्रक्रिया है वो तीन चीजों पर आधारित थी, कस्टम, प्रेसिडेंट एंड जो लेजिस्लेशन के थ्रू बना। तो जो कस्टमरी लॉज थे उसको हमने इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश की, क्योंकि जो कस्टमरी लॉ है वो उस समाज से निकला हुआ लॉ है। और जब आप बाहर से इंपोर्ट करते हैं, जैसे मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे देता हूँ कि लोगों, बहुत सारे लोगों का यह मानना है कि डेमोक्रेसी हमें वेस्टर्न ने सिखाया, ये एकदम गलत है। अगर आप जाकर के महाभारत का पहला पर्व देखेंगे तो उसमें राजा भरत जिनके नौ बेटे थे, लेकिन जब उन्होंने उत्तराधिकारी घोषित करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा दे आर नॉट कॉम्पिटेंट, ये हमारे सारे के सारे जो बच्चे हैं वो नालायक हैं, तो उन्होंने किसी और को बनाया और उनको राज्याभिषेक किया। अगर आप और रिसेंट आइए तो चाणक्य, गुरु चाणक्य ने इकोनॉमिक्स पर भी लिखा, लेकिन जब उन्होंने राजा का चुनाव किया तो उन्होंने ये नहीं कहा कि ये मेरा कोई रिलेटिव होगा, मेरा भाई होगा, कोई मेरा भतीजा होगा, लड़के बच्चे तो थे नहीं उनके। उन्होंने जिनको उनको लगा कि चंद्रगुप्त मौर्य एक राजा के तरफ से उनकी लीडरशिप क्वालिटी दिखी, उस पर उन्होंने काम किया और उनको राजा बनाया। तो अगर आप पीछे जाएँगे तो कस्टमरी लॉज बहुत जरूरी है। पीछे हम जाकर के देखेंगे कि क्या हमारे यहाँ न्याय व्यवस्था कैसी थी। जैसे मैं एक और उदाहरण दूँगा, अगर आप एक मिनट और दे तो मैं बताऊँ कि एक और उदाहरण है। जब महाभारत में, अगर आप महाभारत का अध्ययन करेंगे तो पूरा का पूरा जो पर्व है ना, उसमें कानून भी है, उसमें अर्थशास्त्र भी है। उसी में लिखा हुआ है कि केवल भगवान कृष्ण ने कहा कि विदुर नीति में भी है और भगवान कृष्ण ने भी कहा कि टैक्स कितना होना चाहिए जितना कि लोगों को ये ना लगे कि किसी को कोई दिक्कत हो और चुपके से आप निकाल लीजिए और सरकार भी चले, आम जनता भी चले। यही राम राज्य का कॉन्सेप्ट था। तो अगर जो नजीर साहब कह रहे हैं डीकोलोनाइजर ऑफ माइंड का, कि अगर हम अपने रूट्स की तरफ जाएँगे तो मुझे ऐसा लगता है कि जब हम रूट्स की तरफ जाएँगे तो हमको हर चीज का जवाब मिलेगा। अब जैसे मैं एक बात बताता हूँ कि जब महाभारत का एक ऐसा प्रसंग हुआ कि दो लोग थे थ्रोन के कि भाई युधिष्ठिर भी थे और दुर्योधन भी थे। तो चार लोगों को लाया गया, चारों लोगों ने हत्या किया। तो चारों लोगों ने हत्या किया तो दुर्योधन ने कहा, इन सबने हत्या किया है जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है कि आपने हत्या की है तो आपको अगर फांसी की सजा है तो चारों को फांसी मिलेगी। जब युधिष्ठिर से यही सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा, नहीं, जो क्षत्रिय है उसने ज़्यादा ज़्यादा बड़ा अपराध किया क्योंकि वो खुद भी क्षत्रिय थे। लेकिन उन्होंने कहा कि इनका काम है सुरक्षा देना और इन्होंने किया। जैसे कस्टोडियल डेथ, जब पुलिस किसी को कस्टडी में मारती है और एक नॉर्मल मर्डरर में जो कस्टोडियल डेथ है उसकी ज़्यादा बड़ी सजा होनी चाहिए। तो इस, ये हमारे शास्त्रों में है कि किस प्रकार से सजा होनी चाहिए। एक आदमी गरीब है, उसके पास रोटी खाने को नहीं, उसने चोरी किया, और एक अमीर है जो धन आ, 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 का भंडार भरने के लिए चोरी किया, तो दोनों के प्रोसेस में अंतर होना चाहिए। और मेरा यह मानना है कि ये डीकोलोनाइजेशन ऑफ़ माइंड ज़्यादा ज़रूरी है। अगर माइंड ज़रूरी है तब फिर वो धीरे धीरे सोसाइटी से जुडिशियरी में जाएगा। और मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि अंग्रेज़ों के शासन के कारण से हमारा वेस्टर्नाइजेशन रहा, लेकिन धीरे धीरे सत्तर साल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई, चाहे जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट के थ्रू या संविधान के थ्रू। जब आप संविधान सभा का बहस देखेंगे, जब आप संविधान के पेपर देखेंगे, तो उसमें हर पृष्ठ पर कोई ना कोई ऐसा चिन्ह है जो हमारे अतीत को बतलाता है। क्या हमारे यहाँ जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, हमारे यहाँ न्याय पद्धति है। और मैं दो बातों कह करके फिर मैं आपकी तरफ़ आऊँगा कि अगर आप विदुर की नीति पढ़िए कि नीति क्या होनी चाहिए, कौटिल्य का आ, का अर्थशास्त्र देखिए, धर्म और अधर्म के बारे में जो हमारे जो पुराण में और गीता में है उसके आधार पर चलिए कि राजा का धर्म अलग है, प्रजा का धर्म अलग है। भीष्म पर्व देखिए तो आपको केवल ज्ञान ही मिलेगा और उसमें नीति एवं जो न्याय व्यवस्था है उसके बारे में है। तो होना क्या चाहिए कि डीकोलोनाइजेशन माइंड करके जो अच्छी चीज़ें हमारे पास्ट में है हम उसको आज लेकर के आए और इस न्याय व्यवस्था में जो हमारे पास है हम उसको सुदृढ़ बनाएँ। केवल एक एक विषय और मैं भूलना नहीं चाह, मैं जोड़ देना चाहता हूँ कि जब बाली को भगवान ने छुप करके आ, आ, तीर चलाया तो बाली ने कहा कि मैं बेरी सुग्रीव प्यारा करके एक लाइन है कि भाई ऐसा क्यों किया आपने? तो उन्होंने कहा कि चार पाँच प्रकार के जो असुर प्रवृत्ति के लोग हैं, जैसे अपने छोटे भाई की पत्नी, अपनी भगनी, अपनी भतीजी, इनके साथ जो दुराचार करे उनको किसी भी प्रकार से अगर उनको मृत्युदंड दे किसी भी प्रकार से, तो इसमें कोई बुराई नहीं। और तुमने अपने भाई की पत्नी का ज़बरदस्त बलपूर्वक हरण किया था, इसलिए मैं सारी बातें ऐसे कोई मैं महाभारत और रामायण पर नहीं बात करने के लिए बैठा हूँ, लेकिन ये सब मैंने क्यों कहा, क्योंकि ये इंडियन के कस्टमरी पार्ट का है, ये प्रेसिडेंट का है कि भाई बहन की शादी नहीं होनी चाहिए। और बाद में साइंस है उसमें, अगर आप देखें कि कैसे साइंस में है कि आप सेवन जनरेशन तक नहीं करिए शादी, नहीं तो इसके इंप्लीकेशंस हो गए। धन्यवाद।
जी जी, बिल्कुल आपने सही कहा। और जो आपने उल्लेख किया कौटिल्य का या मनु हो या बृहस्पति हो या जो भी उस वक्त के जो महानुभाव थे उनके बारे में आपने कहा तो उन्हीं का ज़िक्र जो है वो नजीर जी ने भी किया था उनके भाषण में। और उनका उदाहरण देते हुए कहा था कि उनके वक्त जो भी न्यायशास्त्र था, अर्थशास्त्र था उसका जो सही मतलब था वो आज हमें जानने की ज़रूरत है। विशाल जी, आप बताएँ कि आपकी क्या राय है जो नजीर जी ने बताया उसके बारे में।
Mahesh ji, पहली चीज पहली चीज तो नाजिर जी ने जो बात छेड़ी है, विषय छेड़ा है, जो एक विचारधारा छेड़ी है, बहुत ही बढ़िया विचारधारा छेड़ी है, क्योंकि सबसे बड़ा जो हमको लॉस हुआ है वो ढाई सौ साल में, वो कोहिनूर डायमंड का लॉस नहीं हुआ है, वो विचारधारा का लॉस हुआ है ढाई सौ साल में। और वो ढाई सौ साल में भी गैप हो गया है कि ढाई सौ साल पहले हम लोग क्या थे और मॉडर्न इंडियन लोग क्या हैं। आज हम लोग मॉडर्न जो इंडियन लोग हैं वो थोड़े से हम लोग कंफ्यूज हैं कि क्या हैं, ये क्या हम लोग वेस्टर्न हैं, क्या हम लोग इंडियन हैं, बीच के लोग हैं हम लोग आज के तारीख में। तो पहली चीज तो मैं कहना चाहता हूं कि हमें कोई भी चीज छोड़ना या पकड़ना ऐसा वो विषय नहीं है कि वेस्टर्न को छोड़ो इसको अडॉप्ट करो। हमें जो गुड थिंग्स हैं, अच्छाई जो है, वो हमें दोनों की पकड़नी चाहिए। एक चीज आपको याद रखनी चाहिए कि रावण को मार के भी जब राम आते हैं तो उनसे शिक्षा लेते हैं। ये थोड़ी बोलते हैं कि रावण बहुत बेकार आदमी था तो हम उससे शिक्षा नहीं लेंगे। वो तो आप जानते हैं स्टोरी, फिर लक्ष्मण जी सिर पे जाके बैठते हैं तो बोलते हैं भैया पैर पे आओ, उनसे शिक्षा लो। तो कोई भी चीज मेरे हिसाब से बुरी नहीं है। हमें जो हमने नहीं किया है वो करना चाहिए। वो है कि हमें टाइम आ गया है कि हम बहुत डीपली और विथ एक्शन हमारी जो पुरानी नीतियां थी, जो कल्चर है, उसकी अच्छाई लेके और वेस्टर्न की भी अच्छाई दोनों को लेके जोड़ के हम एक साथ ऐसा लॉ बनाएं जो हमारे हिंदुस्तानी लोगों को सूट करे। अब हम हिंदुस्तानी लोगों को सूट करने मतलब क्यों? देखिए, हर देश में जो लोग होते हैं उनके हिसाब से लॉ बनता है। और कुछ देशों में मुझे लगता है फ्रांस में अगर मिस्ट्रेस हो तो कोई बुरी बात नहीं है, वहां का कल्चर ही ऐसा है। हमारे यहाँ थोड़ा अलग है। तो हर देश का थोड़ा अलग अलग सिस्टम है और सब लोग सही है। मैं नहीं कहता कि कोई गलत है कोई सही है। कहीं पे अबॉर्शन लॉज अलग हैं, कहीं पे अलग अलग चीजें होती हैं। तो मेरा मेरा क्या कहना है कि <clears throat> जो प्रेजेंट जुडिशरी सिस्टम है, सबसे पहला moot question, does that require change? क्या उसमें चेंज लाने की जरूरत है? आंसर सब लोग सौ में से सौ लोग कहेंगे हाँ।
राज जी ने बात की आईपीसी की। आईपीसी में मैं जब मैं आईपीसी पढ़ता हूँ तो हंस हंसता हंसता हूँ। आज भी कुछ सेक्शन है जहाँ पे हॉर्स कैरेज, घोड़े गाड़ी की बात कर रहे हैं, जहाँ पे टेस्ला गाड़ी आ गई है <laughs> बैटरी के साथ, और वो दस रुपए और सौ रुपए की कुछ बातें हैं कुछ सेक्शंस में। भाई कहाँ की आप बात कर रहे हैं, आपने क्यों चेंजेस नहीं किए? सेकेंड थिंग, कॉपी हम लोग ने देखिए कुछ कुछ भी कहिए, हम लोग ने कॉपी किया है, और कॉपी करने से, माइंडलेस कॉपी करने से कोई भी किसी का आज तक उद्धार नहीं हुआ है, चाहे परीक्षा हो चाहे लॉ हो। तो अभी तक हम लोग ने कोई भी हिंदुस्तान में अभी तक सत्तर साल हो गए, किसी ने भी जुडिशरी के अंदर कोई बड़ा चेंज लाने की कोशिश नहीं की है। फ्रैंकली बताऊं, मैं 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 किसी पार्टी से बिलोंग नहीं करता हूं, लेकिन मुझे बहुत होप है मोदी जी में। आ, मैं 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 हिचकिचाऊंगा नहीं कहने के लिए कि मोदी जी पहले प्राइम मिनिस्टर और आ, ऐसे व्यक्ति हैं जो पावर में हैं, जो चेंजेस ला सकते हैं। और अगर वो सुन रहे हैं और देख रहे हैं तो मैं मैं उनसे विनती करूंगा कि जुडिशरी में छोटे छोटे पीस मील चेंजेस आप नहीं लेके आ सकते। कोई भी सिस्टम चेंज करना हो तो आप पीस मील चेंज नहीं लेके आ सकते, आपको पूरी प्रणाली जो है वो चेंज करनी पड़ेगी। अगर आपने छोटा सा चेंज लेके आ गए तो इसका मतलब यही हो गया कि भाई एक हाथी है तो पता लगा कि हाथी को छोटा सा कुछ सींग लगा दिया कुछ इंप्रूव करने के लिए या कुछ मेकअप कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। हमको back to the roots, back to the books जाना पड़ेगा। I believe you must not leave anything, चाहे वेस्टर्न हो चाहे ईस्टर्न हो, चाहे ऐसा देश हो जो हमको पसंद नहीं हो, लेकिन उसकी भी कोई अच्छाई हो। जैसे मैंने रावण का एग्जाम्पल दिया, रावण में भी अच्छाई थी तो हमने सीखा ना उससे, ये थोड़ी बोला कि तुम रावण हो। और हमारे देश में हमारी सभ्यता का, सभ्यता के हिसाब से हमें करना चाहिए। मेरे हिसाब से 80% केसेस जो हैं आज के तारीख में indirectly they are created by the law only, क्योंकि वो वो क्लियर नहीं है। एंड जो नए लॉ बनते हैं वो सॉल्व करने की बजाय नए नए प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट आया है लेडीज के लिए, विमेन के लिए। बहुत अच्छी सोच है कि विमेन को राइट देना चाहिए। और मैं आपको जैसे डाउरी के बारे में बता रहा था, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है क्योंकि मैं बता रहा हूँ किस तरह ये सब चीजें बढ़ती जाती हैं और कैसे बढ़ते जाते हैं। अभी डाउरी, हाँ ओके,
विशाल जी, मैं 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 उस सवाल पे आने ही वाला हूँ क्योंकि वो उसका भी जिक्र नजीर जी ने किया है अपने इस भाषण में, उस विषय पर तो मैं आने ही वाला हूँ। लेकिन मैं फिर एक और नया एक सवाल जो है वो मैं पूछना चाहता हूँ राजीव जी से। वो इस तरह का है कि देखिए कि आज जो नजीर जी ने कहा कि पाश्चिमात्य देश जो है उन्होंने जो भी ये सिस्टम लाया हुआ है वो गलत है या प्राचीन जो हमारी सिस्टम है वो अच्छी है, तो लेकिन लोगों का कहना ये होता है कि जो पुराने हैं अब वो अभी छोड़ देना चाहिए और नया जो है वो लाना चाहिए। तो आपको क्या लगता है उसके बारे में?
नहीं, देखिए, ये नए और पुराने का विषय नहीं है। जो शाश्वत है वो है। अभी जो भाई साहब कह रहे थे कि जो अच्छा है हम उसको टेस्ट करेंगे, वो सारी चीज़ें, वो कहीं की भी चीज़ें हो सकती है, बिल्कुल मैं उनसे सहमत हूँ। एक सामंजस्य बिठाने की बात है। देखिए, मैं आपको एक अंतर बताता हूँ। जब मुगल आतंकवादी हिंदुस्तान आए तो उन्होंने शहरों पर कैप्चर किया और कुछ एरियाज में उन्होंने कैप्चर किया। तो जो सोशल सिस्टम था ना, सोशल फैब्रिक था, भारत में जो सोशल फैब्रिक था वो वैसे ही चल रहा था। गाँव की अपनी एक सिस्टम थी, उस हिसाब से गाँव की जो न्याय व्यवस्था थी वो चल रही थी, गाँव की इकोनॉमी चल रही थी। उन्होंने जैसे दिल्ली को कब्जा, कब्जा कर लिया या कहीं आकर के बैठ गए, तो उनका प्रभाव उस प्रकार से, अत्याचार उनकी, उन्होंने अंग्रेजों से सौ गुना किया, चाहे वो धर्म परिवर्तन का हो या कुछ भी, अंग्रेजों ने भी किया, लेकिन उनका अटैक केवल धन के तरफ था। उन्होंने माइंड पर अटैक करने की कोशिश की केवल धर्म परिवर्तन के सहारे, लेकिन कोई लॉ बना करके की। देखिए, एक होता है कि मैं ज़बरदस्ती आपसे कुछ कराऊं, तो उन्होंने ज़बरदस्ती कराया कि उन्होंने धर्म परिवर्तन की कोशिश की। आज आपके शो पे बैठा हूँ, आज ही के दिन इसी आसपास में चार साहेबजादों जी ने अपने धर्म के लिए बलिदान दिया, तो वो ये करते थे। लेकिन वो गाँव में जाकर के जो हमारी न्याय व्यवस्था थी या जो आर्थिक हमारी जो गाँव की जो संरचना थी, उस पर उन्होंने उतना ज़्यादा वो अटैक नहीं कर पाए, क्योंकि आबादी का भी विषय था। जब अंग्रेज़ आए तो वो सिस्टमेटिक थे। उन्होंने जैसे रेल लाया, उसका फ़ायदा भी हुआ हमें, टेलीग्राफ लाया, अखबार आया, तो उन्हों उनके पास ये समय ज़्यादा था कि कैसे जो चीज़ वो चाह समझते हैं कि सही है, हो सकता है कि वो चीज़ें वेस्ट में सही हो। जैसे अभी उन्होंने कहा कि मिस्ट्रेस वाली जो बात है वो फ्रांस में कोई बात नहीं, नॉर्मल बात है, लेकिन हमारे यहाँ नहीं है। प्लस हमारे यहाँ भी बहुविवाह की प्रथा थी, तो जो अच्छा हुआ वो अच्छा हुआ। तो जो आपको ये देखना पड़ेगा कि हमारा जो डीकोलोनाइजेशन ऑफ़ माइंड जो है वो केवल 250 साल का नहीं है, वो अगर आप देखेंगे तो करीब 1200 साल के आसपास का है। लेकिन हज़ार साल में चूँकि जो रेसिस्टेंस था लोगों का, जिसके कारण से वो हमारे माइंड को कैप्चर नहीं कर पाए या उस प्रकार की उस समय ऐसी परिस्थिति नहीं थी कि आप डायरेक्टली एक साथ लोगों को जोड़ सकते थे। अंग्रेज़ के समय में जब ये आए तो इन्होंने, इनके पास एक ऐसी व्यवस्था इन्होंने पैदा की, इन्होंने ब्यूरोक्रेसी बनाया, इन्होंने जुडिशियरी बनाया और ये गाँव तक, डिस्ट्रिक्ट टाउन तक अपने आइडियाज़ को ले गए। अब आप कह रहे हैं कि जो कहते हैं नई चीज़ें लाई, लेकिन आप नई चीज़ें ला रहे हैं, मैं तो देख रहा हूँ कि वेस्ट में वो हमारी चीज़ों का अनुसरण कर रहे हैं। अगर आप जा करके, मैं अनुरोध करूँगा जिन नए लोगों को लगता है, मैं भी नया में से ही हूँ, फोर्टी के एज में आप पुराना तो नहीं कह सकते हैं, तो जब आप जा करके जब वो देखते नहीं है, वो सुनते हैं, लेकिन अगर वो दो बार वेस्ट जाएँगे तो उनको पता चलेगा कि ये तो हमारी तरफ़ आ रहे हैं। आज के डेट में उनके यहाँ जो परिवार का बिखराव है, मैं आपको बताता हूँ, उसमें अमेरिका में क्या स्थिति है कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो अकेले माता पिता में से किसी एक के साथ हैं, या जब पता भी नहीं है, बहुत सारी ऐसी भी परिस्थितियाँ हैं। तो वो तो हमारी तरफ़ आ रहे हैं, इसलिए जब भारतीय कोई व्यक्ति जाकर के वेस्ट में, अमेरिका में सेटल होता है तो वहाँ की लड़कियाँ शादी करना चाहती है कि भाई ये रिलायबल आदमी है, क्योंकि ये संस्कार रिलायबिलिटी का लेकर के आया है। अभी जो उन्होंने कहा कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है, डॉरी एक्ट है, जब उसका दुरुपयोग होगा तो जो ये प्रोटेक्शन के लिए था एक्ट, उससे हमारे परिवार टूटने की परंपरा शुरू हुई। ये प्रोटेक्शन के लिए मैं उन लॉ के पक्ष में हूँ, क्योंकि ये फैक्ट है कि डॉरी जैसा जो घृणास्पद कार्य है इस देश में है, था, अब बहुत कम है, अब इट हैज गॉन डाउन. चाहे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट जो है, डोमेस्टिक वायलेंस है, लेकिन उसका दुरुपयोग ज़्यादा हो रहा है। तो हमको ही देखना है कि हमको एक ऐसा कानून बनाना चाहिए जो हमारे परिवार का जो सिस्टम है, जो हमारे परिवार की जो सीढ़ी है, क्या हम उसको दिमाग में रखते हुए कानून बना रहे हैं या हमने सीधा इंपोर्ट कर लिया कि चूँकि अमेरिका में है, वेस्ट में है तो हम ले लेते हैं। हम या कहीं इन्होंने सही कहा कि जो गल्फ में है हम उसको नहीं ले सकते क्योंकि वो हमारे में सूट नहीं करता है। अब किसी लॉ में है कि आप चार शादी करो, उसके पीछे कारण एक है क्योंकि इतनी लड़ाइयाँ होती है, डेली सुबह शाम लड़ते थे तो विधवा को क्या करो, तो भाई कर लो। अब वो आज तक लेके चल रहे हैं, उनकी मर्ज़ी है। मेरा एक कहना है कि बिल्कुल जो अभी पैनलिस्ट थे उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि हमको दोनों में सामंजस्य बिठाना है, और जो नजीर साहब कह रहे हैं इस पर एक डिबेट चलना चाहिए। देश में जो चेंजेस है, बिल्कुल उन्होंने कहा जो आईपीसी है उसमें आमूल चूल परिवर्तन की ज़रूरत है। आप आप जितने टेक्निकल बातें हैं, आप जाएँगे तो आपको हँसी आएगी कि ये कोर्ट में जिस तरीके का ड्रामा चल रहा होता है एविडेंस एक्ट को लेकर के, सीआरपीसी और आईपीसी को लेकर के, क्योंकि क्रिमिनल साइड में इन तीन एक्ट का बहुत बड़ा रोल है, तो जिस प्रकार से चलते हैं तो हम इसमें तारीख पे तारीख पे तारीख चलती रहती है। आप एक पेपर लेकर के आ गए तो बोलेंगे आपने नोटिस नहीं दिया, अगले अरे क्या यार भाई पेपर है, पेपर में लिखा है, इसको डिस्प्रूव करो, प्रूव करो। अगर आप आज जाएँगे जो दूसरी जगह, जैसे एक आर्बिट्रेशन एक्ट करके हमारे यहाँ है, तो ये हमारे यहाँ बहुत पहले से था कि गाँव में एक आदमी है, वो बैठ करके दो भाइयों की लड़ाई है उसको सुलझा देते थे। अब दो भाइयों की लड़ाई में चार लोग और आ जाते हैं और वो फिर एक सिविल सूट सैकड़ों साल तक चलता है, दादा पोते पोते की लड़ाई दादा ढो रहा होता है। मेरा यह मानना है कि किसी भी कंट्री में जो वहाँ उसकी जो बेसिक इंट्रिंसिक स्ट्रेंथ है उसको देखते हुए, उनकी जो समझ है उसको देखते हुए आमूल चूल परिवर्तन की ज़रूरत है और न्याय व्यवस्था को सुलभ बनाना है लोगों के लिए। न्याय व्यवस्था जो न्याय दे पाए वो न्याय व्यवस्था, जो न्याय, जो अन्याय पैदा करे वो काहे का न्याय व्यवस्था है? तो बिल्कुल मैं सहमत हूँ जो हमारे फेलो पैनलिस्ट हैं और जो नजीर साहब ने कहा कि हमको ढूंढना पड़ेगा कि क्या वो सूत्र है जिस सूत्र से हम अपने न्याय व्यवस्था को बेहतर कर सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि ये न्याय व्यवस्था एकदम इसमें कुछ भी अच्छा नहीं है, लेकिन क्या हम ये मानेंगे कि जिस न्याय व्यवस्था में, जिस आईपीसी सेक्शन में भगत सिंह को फांसी हुआ, क्या हम उसी में आज आज तक मर्डर ट्रायल चला रहे हैं? हम जो कानून बना रहे हैं, क्योंकि अब चीज़ें बदल गई, अभी हम और आप जूम के थ्रू बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस की बात है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आमूल चुल, तो मॉडर्निटी का विरोध नहीं है, मॉडर्निटी को एडॉप्ट करना है, मॉडर्निटी को एडॉप्ट करते हुए जो हमारी बेसिक चीज़ें हैं उसको लेकर के हम न्याय व्यवस्था को जब आगे बढ़ेंगे तब जाकर के केवल हम कर सकते हैं। ये कोई वेस्टर्न ईस्टर्न का कॉन्सेप्ट नहीं है, और ये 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 डेवलपमेंट को इन इनग्रॉस करते हुए हमको अपने न्याय व्यवस्था को आगे ले जाने की कोशिश करनी चाहिए। और ये सुलभ, सस्ता और सुलभ ये नहीं है तो फिर न्याय जो है ना, जस्टिस, आज के डेट में मैं आपको बताऊँ, मैं सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करता हूँ, आम जनता सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे जाने से डरती है, न तो फ़ीस अफोर्ड कर सकते हैं और न उनको कोई न्याय मिलने वाले हैं। मैं आपको बताऊँ, जो इन्होंने कहा कि नजीर साहब को ज़्यादा पता होगा कि किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट में एक अमीर व्यक्ति का केस कब लिस्ट होता है, गरीब व्यक्ति का लिस्ट केस कब लिस्ट होता है। लिस्टिंग तक में छोड़िए कि कौन किस लेवल का वकील करता है, केस आप फ़ाइल करेंगे, अगर आप इन्फ्लुएंशियल नहीं है तो कितने दिन लगेंगे और आप इन्फ्लुएंशियल है तो कितने दिन लगेंगे। इतना बड़ा एक सिस्टमेटिक फेलियर है और हम सबको इसके लिए काम करना पड़ेगा। और मैं चाहता हूँ कि यह डिबेट जो नजीर साहब ने शुरू किया है, इस पर बातचीत होनी चाहिए, लीगल फ्रेटर्निटी में होना चाहिए, एकेडमिक फ्रेटर्निटी में होना चाहिए, जुडिशियल फोरम पर होना चाहिए और जर्नलिस्टों के द्वारा जनता तक के बीच में जाना चाहिए और कुछ नया प्रादुर्भाव होना चाहिए।
जी बिल्कुल, इस पर बहस तो होनी ही चाहिए। अभी आपने एक जो विषय छेड़ा जो कि विवाह संस्था के बारे में, जिस तरह से नजीर जी ने भी अपने भाषण में एक उदाहरण दिया कि जो प्राचीन न्यायशास्त्र था उसमें कर्तव्य की बात होती थी, विवाह में कर्तव्य होता है, लेकिन आज उसमें अधिकार कहीं पे बताया जाता है कि अधिकार है ये ये और उसके वजह से जो पार्टनर होते हैं शादी में तो उनमें फिर वो अधिकार की बात करते हैं कि ये मेरा है, ये ये तुम्हारा है, तो इस तरह की बात होती है। तो मैं आपके पास आता ही हूँ, लेकिन विशाल जी उसको एक कुछ टिप्पणी करना चाहती हैं।
महेश जी, काफ़ी लोग सोचते हैं कि हमारा हमारा सबसे बड़ा डेंजर हमारे देश को पाकिस्तान या चाइना से है। मैं इससे बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। सबसे बड़ा डेंजर हमें ऐसे लॉज से है जो हमारी सोशल फैब्रिक को तोड़ दे और भाई भाई को लड़ाए, बीवी हस्बैंड को लड़ाए और हमारे जो समाज है उसको तोड़ दे।
This is the most dangerous thing मैं बता रहा हूँ। चाइना तो क्या करेगा? चाइना अगर अटैक करेगा तो हम लोग एक मिलजुल के लड़ेंगे, लेकिन जब हम लोग खुद ही एक दूसरे से लड़ेंगे, और यही प्रॉब्लम अभी हो रही है नए लॉज जो बना रहे हैं। इंटेंशन ऑफ़ जो लॉ होता है बनाने का, इंटेंशन बहुत बढ़िया है, लेकिन जो उसका इम्प्लीमेंटेशन है वो बहुत गलत है। और जो जो जिस तरीके से वर्डिंग्स होती हैं, जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट ले लीजिए, इंटेंशन बहुत बढ़िया है कि विमेन को प्रोटेक्ट करना है, लेकिन उस एक्ट को इतना वन साइडेड कर दिया है कि उसका मिसयूज 90 परसेंट है। आजकल लड़कियाँ शादी करती हैं और मेरे पास तो बहुत सारे केसेस आते हैं जहाँ पे लड़की ने एक हफ़्ते शादी की है, दस दिन शादी की है और अभी एक करोड़ चाहिए उसको। बल्कि मैं कहना चाहता हूँ फ़र्स्ट टाइम ऑन कैमरा कि law has unknowingly, ignorantly created a new kind of prostitution called marital prostitution, जहाँ पे आजकल लड़कियाँ को लगता है कि बहुत सारी लड़कियाँ, एंड I know many, जहाँ पे उनको लगता है कि भाई हमको पचास लाख एक करोड़ चाहिए तो हम लोग शादी करेंगे। And I know such girls, एक हफ्ते एक महीने शादी की, उसके बाद ब्रेकअप किया, डोमेस्टिक वायलेंस फ़ाइल किया, खूब हैरेसमेंट किया, पचास लाख ले लिया, आराम से रह रही है। सो, ये जो सोसाइटी में जो मिसचिफ हो रहे हैं, आपने लॉ लॉ बनाया, बहुत अच्छी बात, लेकिन आपने लॉ बनाने बनाया सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई और दूसरी दस प्रॉब्लम्स और और खड़ी हो गई। आज अगर आप देंगे हाई कोर्ट, हाई कोर्ट हमारा बॉम्बे हाई कोर्ट पच्चीस टका टाइम तो सिर्फ़ क्वॉशिंग कर रहा है इन इनको, ये जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट फोर नाइनटी एट है, इनके क्वॉशिंग में टाइम जा रहा है इनका। जो रियल टाइम होता है जहाँ पे आपको दिमाग लगाना है और जो जस्टिस देना है उसमें तो हो ही नहीं पा रहा है। तो एक ऐसा लॉ आ गया जिसने इतना इत, इत, उसकी इम्प्लीमेंटेशन में इतना प्रॉब्लम हो गए कि फैमिलीज़ को एक साथ लेके आने की बजाय they are breaking the families, misuse 90 percent. So you can not have extreme laws, you can not have laws, ऐसे लॉज नहीं कर सकते जो प्रॉब्लम हमको बढ़ाएँ। दूसरी चीज़ कि जैसे हम लोगों ने कहा कि पुरातन जो जो थे विचार और पुरातन आदमी, हम लोग उनको समझते कि वो बेवकूफ़ थे और मॉडर्न मैन क्योंकि गाड़ी चलाते हैं, प्लेन में हम लोग करते हैं तो हम लोग होशियार हैं। लेकिन आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ ये बिल्कुल गलत है। पुराने लोगों ने ही हमारे वेद लिखे, उपनिषद लिखे, भगवत गीता लिखी, तो ये बेवकूफ़ नहीं थे और इनने जो भी प्रथाएँ की वो सब अच्छी थी। जैसे मैं आपको एग्ज़ाम्पल देना, बाथरूम में हम लोग उकड़ू बैठ के बाथरूम करते हैं और लोग हँसते थे कि देखो हिंदुस्तानी किस तरह बाथरूम करते हैं, और वेस्टर्न कम्बोर्ड आ गया। आजकल वो लोग बोलते हैं कि भाई कम्बोर्ड में मत बैठो, बेस्ट है वो है। तो हमने ने जो भी चीज की साइंटिफिक की, उसी तरह फैमिली लॉ भी ऐसे ही है। अभी जैसे मेरे मेरे भाई ने डाउरी का नाम लिया, डाउरी में थोड़ा सा मैं थोड़ा सा मेरे विचार अलग हैं। डाउरी जो शब्द जो है मिसयूज किया गया है, डाउरी प्रथा मतलब क्या? डाउरी एक बहुत अच्छी चीज है। डाउरी मतलब क्या कि जो लड़की थी जब उसका विवाह हो रहा हो तो उसके जो चीजें थी उस समय उसको आप देते हो। Misuse of dowry is bad, but the dowry प्रथा जो है क्यों थी? क्योंकि उस समय जो लड़के थे वो इंपॉर्टेंट थे। तो लड़के जो है आपके बॉयज़ है सन्स वो वो डॉटर्स को नहीं देते थे। सो that time जब लड़की की शादी होती थी, उसी समय आप लड़की को उसके जो चीज़ें थी असेट्स थे, पैसे थे ज्वेलरी थी, उसको आप दे देते थे। मिसयूज ऑफ़ डाउरी मतलब डिमांड कर रहे हो, वो एक अलग बात है, वो एक गलत चीज़ है। अब क्या हो गया, आप देखिए लेडीज़ के अभी अभी फिर आ गया क्या, मैं आपको बता रहा हूँ प्रॉब्लम कहाँ पे हुई। तो अब न्यू लॉ के हिसाब से लड़कियों को भी जो नया लॉ है हमारे, उसमें अभी हिस्सा मिलता है फादर के पैसे का। तो अब प्रॉब्लम क्या हुई कि मैं फादर हूँ, सौ रुपए मेरे पास है, दो लड़के और एक लड़की है। तो लड़की की शादी के वक्त तैंतीस रुपए मैंने दे दिए लड़की को वन थर्ड के हिसाब से। अब दो लड़के थे क्योंकि one third one third one third. अब जब मैं मरता हूँ तो जो सिक्सटी सिक्स रुपीज़ था दो लड़कों के लिए, अब उसमें भी अब झगड़ा होता है कि लड़की को देना है। तो लड़की को दो टाइम्स अभी पैसे मिलते हैं और फिर लड़की को तीसरा अपने हस्बैंड से भी मिलता है। So what is happened is there there has been some now inequality जो समाज में आ गई है। और जैसे इनइक्वालिटी आती है तो लोग फिर उस इनइक्वालिटी को वो वो फिर यूज़ करना चालू करते हैं। जो फैमिली लॉ इतना अभी बेकार हो गया है कि फैमिली लॉ बोलता है, डोमेस्टिक वायलेंस लॉ बोलता है, come misuse me, come misuse me. अगर आप मिसयूज नहीं करते हैं ना तो कई बार लॉयर्स ही बोलते हैं कि भैया आप क्यों मिसयूज नहीं कर रहे हैं, एक करोड़ मांगो, पाँच करोड़ मांगो। तो मेरा सिर्फ़ ये कहना है कि हमें ऐसे कोई भी लॉ नहीं बनाने चाहिए।
मैं, मैं जस्ट एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ अगर विशाल।
बोलिए बोलिए।
बिल्कुल साहब,
देखिए विशाल जी जो कह रहे हैं वो एक पॉइंट ऑफ़ व्यू है और वो चूँकि इस एरिया में काम करते हैं तो ज़्यादा अच्छा समझते होंगे। लेकिन जो बेसिक वो कह रहे हैं मैं उनसे सहमत हूँ कि देखिए जो हिंदू में जो मैरिज था वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, वो संस्कार था, वो संस्कार था।
बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। राजीव जी मान गए,
लेकिन लेकिन जो दो अब्राहमिक रिलीजन है उसमें मैरिज कॉन्ट्रैक्ट है।
किताबी रिलीजन था
ये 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 इतना मतलब मैरिज को, शादी को कॉन्ट्रैक्ट बनाने की जो परंपरा है कि मेरे और आपके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट है, हमने शादी की है, हम बच्चा पैदा करेंगे, ये है, वो है, एन है, तेन है। हमारे यहाँ शादी संस्कार था। तो संस्कार में आपको मैं एक बात बताऊँ, अगर आप डिवोर्स का और तलाक का हिंदी शब्द या मुझे ढूंढ के बताइए, नहीं था ये, एग्जिस्ट नहीं करता था हमारे यहाँ।
नहीं। और दो दो आत्मा, दो आत्माओं का मिलन था, दो शरीरों का मिलन था।
ये मैंने बहुत, मैं मैं वही कह रहा हूँ, बिल्कुल मेरा कहना है कि इन दोनों शब्दों का मुझे हिंदी नहीं मिलता।
हाँ,
मैं ढूँढने की कोशिश करता हूँ, अब किसी और लोकल लैंग्वेज में हो तो मुझे नहीं पता, न मैथिली जहाँ से मैं आता हूँ, न मैथिली लैंग्वेज में ये है। ये दोनों कब होता है कि आप ये ये पॉसिबिलिटी कि डिवोर्स या तलाक होगा, कब होगा? जब ये कॉन्ट्रैक्ट है। भाई मेरा कॉन्ट्रैक्ट है, मैंने तोड़ दिया। जब आप स्पेशल मैरिज एक्ट में जाके शादी करते हैं तो आप ये तय करते हैं कि हम दोनों बराबर हैं और हम दोनों को इस कॉन्ट्रैक्ट को, कॉन्ट्रैक्ट क्या है? Contract is based on consideration.
इसलिए इस्लामिक लॉ में मेहर का कॉन्सेप्ट है। हाँ तोड़ सकते हो तुम ये, जब चाहो तोड़ दो, मेहर दे दो, घर जाओ। हमारे यहाँ ऐसा नहीं था। और उस कारण से जो जिस प्रकार से जो नजीर साहब कहना चाह रहे हैं, जो मैं समझा, या जो हमारे भाई साहब अभी विशाल जी कह रहे हैं कि जब आप खुद ही बताते हो कि हेलो, तुम दोनों बराबर के हो, तुम दोनों कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टी हो, ये दो पार्टी वाली शादी होती ही नहीं थी। क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जो सिविल लॉज हैं, उसमें इंपैक्ट पड़ रहा है, इसको आप समझिए। जो कमर्शियल ट्रांजेक्शन है, उसमें ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है। जो सिविल लॉज है, जो घर घर में जो लड़ाइयाँ शुरू हो गई है, ज़मीन को लेकर के, डॉरी पर, डोमेस्टिक वायलेंस, बेटा अपने बाप को देखना केयर नहीं करता है, बहू अपने ससुर को केयर नहीं करता है, सास को केयर नहीं करता है, पेरेंट्स को नहीं केयर करते हैं, ये सब क्यों हुआ और कब हुआ? जब से हमने लॉ, मैं एक और बात आपको बताना चाहता हूँ, एक बहुत सीनियर काउंसिल है, सीजन सीनियर काउंसिल और काफ़ी विद्वान व्यक्ति है, उन्होंने मुझे एक दिन कहा, क्रिमिनल के बड़े जाने माने वकील है सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने मुझे कहा कि जब से हमने ये फैलाया गैंग रेप के बारे में, तब से ये ज़्यादा बढ़ गया है। इसके खिलाफ जो एक्शन होना चाहिए, हम केवल बात कर रहे हैं। यही हाल हो रहा है जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में, जब लोगों को पता लगने लगा, जो अभी कह रहे थे कि भाई मेरा यह अधिकार है तो मैं ऐसा करूँगा। एक तो मेरा इस पर एक कॉन्सेप्ट, मेरा जो व्यू था मैंने बताया। दूसरा, आपने जो अभी अधिकार और राइट्स, अधिकार और कर्तव्य की बात की है, भारत में जनता को भी अधिकार से ज़्यादा कर्तव्य की बात थी, सरकार को भी अधिकार से ज़्यादा कर्तव्य की बात थी, कर्तव्य बोध की बात थी कि हम सब लोग अपना अपना कर्तव्य अगर करते चले तो कंफ्लिक्ट नहीं होगा। अभी क्या हो रहा है, अगर आप देखेंगे कि पूरे देश में जहाँ भी अनरेस्ट होता है, जो आप देख रहे होंगे कि शहरों में होता है, वो अनरेस्ट करने वाले हर समय अपने अधिकार की बात करते हैं। लेकिन अगर आप उनसे पूछिए कि क्या तुम्हारा जो कर्तव्य है वो तुमने किया, तो कहेंगे नहीं भाई। क्या आप जो टाइम से जो भी काम है, जो आपका कर्तव्य है, मुझे नहीं पता, लिस्टेड है, मेरा क्या कर्तव्य है मुझे पता है। जैसे मेरा कर्तव्य है मैं प्रैक्टिस करता हूँ तो अपने क्लाइंट्स के लिए काम करूँ, समय पर टैक्स भरूं और देश के जो भी जो मेरे से है मैं वो काम करूँ। तो कर्तव्य की बात नहीं है। जहाँ भी आप अनरेस्ट देखेंगे देश में, मैं मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी भी प्रकार का अनरेस्ट, वो केवल अपने अधिकार की बात करेंगे, मुझे ये नहीं मिला। अरे मुझे आपको नहीं मिला, पहले आप कर्तव्य भी तो करिए, क्योंकि नॉर्मली हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट था उसमें था कि क्या हम कर्तव्य कर रहे हैं। पति पत्नी में भी जो ये बात है, जो सिविल लॉज में या पिता पुत्र की जो बात है कि आप अगर कर्तव्य करने लगेंगे तो आपको अधिकार मांगने की कोई ज़रूरत नहीं बचेगी और ये जितने भी कंफ्लिक्ट्स हैं, ये कंफ्लिक्ट को हम मिनिमाइज कर सकते हैं। मेरा मानना है कि नजीर साहब जो कह रहे हैं कि इस प्रकार का जो जो भी कानून है हमारे यहाँ आज, वो कंफ्लिक्ट को पैदा कर रहे हैं, तो कंफ्लिक्ट को समाप्त नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये ये मेरा व्यू है।
यस
Thank you.
विशाल जी अभी नजीर जी ने भी जो कहा था कि अभी हमारी जो शिक्षा पद्धति है उसमें यानी कानूनी शिक्षा जहाँ पे हम लोग लेते हैं तो वहाँ पे इस प्राचीन न्यायशास्त्र जो है उसका हम लोग को स्वीकार करना चाहिए, उसका समावेश करना चाहिए, उसके बारे में क्या राय है आपकी?
बिल्कुल करना चाहिए। करना मतलब हमें पढ़ के उसको समझना चाहिए, हमारे सिलेबस में आना चाहिए। जब मैंने लॉ किया गवर्नमेंट लॉ कॉलेज से, तो कोई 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 वहाँ पे वो नहीं था चैप्टर चैप्टर या कोई जहाँ पे हमको पढ़ाया गया कि हिंदुस्तान में पहले कैसे चीजें हुआ करती थी। और अभी भी जो गट्स चाहिए, जो करेज चाहिए, देखिए हमारी पहले भी बात हुई और मेरे मेरे कोलीग राजीव जी ने कितना सही बोला है अबाउट द माइंडसेट. सबसे पहले जैसे हमारा माइंडसेट स्पोर्ट्स में जीतने का कब हुआ, जब 83 वर्ल्ड कप जीते, उसके पहले हमारा जीतने का माइंडसेट ही नहीं था। अब जब हम लोग के इंडियंस गूगल और माइक्रोसॉफ्ट में बड़े बड़े पद पे बैठे हैं, तब हम लोग जाके अभी हमारा माइंडसेट खुला है। तो सब माइंडसेट की बात है। तो माइंडसेट में अभी हम लोग को हमारी खुद की देश की new judiciary with with new insights, new systems बनाना ही पड़ेगा अगर हम हिंदुस्तान को एक पावरफुल नेशन चाहते हैं। अभी लास्ट पाँच साल में डिवोर्स रेट्स एक्सपोनेंशियली ग्रो किए हैं। हर दूसरे तीसरे घर में आजकल आप देखो तो ये चालू हुआ है डिवोर्स। और मैं आपको बता रहा हूं, और ये 2021 है आज दिसंबर का, कि अगर पांच छह साल में जुडिशरी ने इस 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 मामले पे कोई चीजें नहीं की तो हमारा हमारा देश जो है वो अंदर से खोखला हो जाएगा। जब दीमक अंदर से खोखला करता है ना, तो अंदर से खोखला हो जाएगा हमारा समाज। हमें ऐसे कोई भी लॉज पास नहीं करने चाहिए। अभी एक और एक लॉ भी सुन रहा हूं, मैरिटल रेप, वो हो गया तो आप भूल जाइए, उसके बाद तो हिंदुस्तान का आदमी बच्चे भी पैदा करना बंद कर देगा क्योंकि उसको मालूम नहीं पड़ेगा क्या हो रहा है। तो कुछ लोग होते हैं जो जिनको समझ ही नहीं है, उनकी बहुत शॉर्ट व्यू है, उनको उनको नैरो विजन है, या उनकी कुछ उनको मे बी कहीं और से पैसे वैसे मिलते हो कि हिंदुस्तान को तोड़ो। हिंदुस्तान ताजमहल या लाल किला नहीं है। हिंदुस्तान मतलब 1.3 करोड़ पीपल हैं। हिंदुस्तान को बम से नहीं उड़ा सकता कोई, लेकिन हिंदुस्तान को तोड़ के झगड़ा कर करा के कर सकता है। वो जो हो रहा है मे बी इग्नोरेंटली हो रहा हो, मैं नहीं कहना कोई पर्पसली कर रहा है, लेकिन बैडली वर्डेड लॉज, ऐसे लॉ जो बैडली वर्डेड हैं, उसके कारण मैं खुद एज अ लॉयर बोल रहा हूं और मैं जानता हूं बहुत सारे लॉयर कम्युनिटी में कि हमारा फैब्रिक ऑफ सोसाइटी टूट रही है और एक झगड़े के कारण 25 केसेस हो जाते हैं। जैसे अगर मियाँ बीवी में झगड़ा होता है तो अब वो पता लगा सिविल लॉ भी बन गया क्योंकि वो घर का वो लोग तोड़ रहे हैं, पता लगा असेट्स हो रहे हैं, ऐसा हो रहा है।
जी, अभी आखिरी सवाल मैं पूछता हूँ, दोनों से भी उसके बारे में राय चाहूंगा कि जो नजीर जी ने जो भाषण किया है उसमें उन्होंने कहा कि प्राचीन न्यायशास्त्र की ज़रूरत है। तो क्या सचमुच आप सोचते हैं कि इससे बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है या किस तरह का बदलाव आ सकता है? राजीव जी बताइए।
देखिए, क्या है ना कि जब तक समाज में हम और आप तैयारी नहीं करेंगे, किसी भी विषय पर ना, जब तक जैसे अभी विशाल जी कह रहे हैं, ये धीरे धीरे मैं इनसे एक बात सहमत हूँ और इसको मैं आपके चैनल के साथ कहना चाहता हूँ थ्रू कि ये जो मैरिटल रेप का जो जिसने भी लाया है, वो देश को बर्बाद करने की मतलब बड़ी साजिश के तहत आया।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया राजीव जी प्लीज़ प्लीज़
ये इतनी बड़ी साजिश है ना, आप सोच नहीं सकते किसका इंप्लीकेशन क्या होगा। आज देखिए क्या हो रहा है कि अभी जो रिपोर्ट आया कि हिंदुस्तान में जो पढ़ा लिखा समाज है, जो देश में कंट्रीब्यूट कर रहा है, अब उसमें जो प्रोडक्शन जो है ना, जो वो दो के नीचे आ गया है। नॉर्मली 2.1 फर्टिलिटी रेट चाहिए देश के पॉपुलेशन को बचाने के लिए। तो उनमें अब ये पढ़े लिखे लोगों के बीच तो मुझे हिसाब से ये वन के आसपास होगा। और जो नॉर्मल है वो टू के नीचे आ गया है। कुछ लोग जो सोच विचार करके ज़्यादा बच्चा पैदा कर रहे हैं, अगर आप उनको हटा दीजिए तो देश की जो फर्टिलिटी रेट है वो काफ़ी, और ये जो मैरिटल रेप है वो देश का जो फर्टिलिटी है उसको भी इंपैक्ट कर सकता है। और प्लस बिल्कुल मैं इनसे सहमत हूँ कि आज हर घर में पर्टिकुलरली शहरीकरण जहाँ तेज़ी से हुआ है, वहाँ डोमेस्टिक वायलेंस के केस, डॉरी के केस और ये जो डिवोर्स नाम का जो कैंसर है वो हमारे समाज को खा रहा है। और इसके पीछे कौन सी शक्ति जिम्मेवार है? जब आप जा करके केवल आप अखबार उठा करके देखेंगे, मेरे फेटर्निटी के भी बहुत भाई लोग इसके लिए जिम्मेवार हैं। और जो संस्कार को नहीं, राइट्स के लिए और कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं केवल वो इसके लिए जिम्मेवार है। मैं एक उदाहरण देकर के अपनी बात को सब, आ, समाप्त करूँगा। पहले तो ये बात की जो नजीर साहब ने कहा है, इस पर डिबेट होगा और बदलाव तो होगा। मेरा जैसे इन्होंने कहा, मेरा भी मानना है कि अभी जो सरकार है वो धीरे धीरे करके ऐसे ऐसे लॉज है उसको सबसे पहले तो हटा रही है, और जो लॉज है जो जो हमारे को सूट करता है हमारे समाज को। अब देखिए जैसे रसिया में बहुत ठंडी पड़ती है तो वहाँ जो खाना पीना होगा वो हमारे यहाँ नहीं हो सकता ना सर। हमारे यहाँ तो चारों ऋतुएँ हैं, सर्दी गर्मी ठंडी बरसात सब कुछ हमारे यहाँ होता है। हम लोग भगवान के स्पेशल लोग हैं, हमारे यहाँ खाली ठंड नहीं होती, हमारे यहाँ बारिश भी होती है, गर्मी भी होती है, ठंड भी होती है, बसंत का भी मौसम है। तो हमारे यहाँ अलग अलग है। चेन्नई में गर्मी लग रही है, मुंबई में नॉर्मल है, दिल्ली में कड़ाके की ठंड है, ऊपर जाएँगे तो और ठंड है। तो हम हम सभी चीजों का सम्मिश्रण है। तो हमारे लिए कानून अलग होगा, हमारे लिए खान पान अलग होगा, हमारे लिए पहनावा जब अलग है तो कानून क्यों नहीं अलग होगा, ये मेरा कहना है। एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि जो परिवार बचाने की बात मैं इस आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि लोगों ने बहुत कोशिश की कि रामायण को जब मिस इंटरप्रेट करते हैं तो भगवान राम ने कि सीजर्स वाइफ कहते हैं शुड बी अबव सस्पिशन, तो हमारे यहाँ तो भगवान राम ने बहुत पहले कहा कि ये हुआ, लेकिन सीता जी तो वैदेही थी, विदेह की बेटी थी, राजा जनक की बेटी थी, वो अगर चाहती तो जनकपुर धाम जा सकती थी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। न वो जाकर के रिलेशन अयोध्या में और जनकपुर में वैसा ही बना रहा और इसीलिए जब सीता जी बाहर गई और वापिस आई और दोनों लवकुश राजा भी बने, क्योंकि परिवार को संस्कार के रूप में देखा गया। आज क्या है? चलो भाई तुम नहीं हो, कोई बात नहीं, मैं तुमसे मुकदमा करूँगी, ये करूँगी, वो करूँगी। मेरा यह मानना है कि अगर हम अपने सिस्टम को एक कॉन्ट्रैक्ट नाम के गंध से अगर बचा लें, अगर हम शादी को संस्कार के रूप में देखना शुरू करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि जो मैक्सिमम जो प्रॉब्लम है, जो सिविल लॉज में, मुझे लगता है कि इसका निराकरण हो सकता है और मुझे लगता है नजीर साहब यही कहना चाह रहे थे। वैसे मैं काफ़ी अध्ययन करूँगा, मैं उनके पूरे स्पीच को दो बार सुनूँगा, पढ़ूँगा और फिर मैं इस पर अगर कभी कोई और परिचर्चा हुई तो उसमें भाग लूँगा। धन्यवाद।
विशाल जी बताइए।
हाँ जी महेश जी हाँ महेश जी, मैं बिल्कुल सहमत हूँ राजीव जी से और मैं फिर से आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान वो सबसे बड़ा डेंजर, खतरा, ये जो लॉज हैं जो परिवारों को ब्रेक कर रहे हैं, तोड़ रहे हैं, उनसे है, चाइना और पाकिस्तान से नहीं है। और अगर यही स्थिति रही तो पाँच, दस, पंद्रह साल में हमारे यहाँ जो हमारी जो जो कल्चर है पूरी खत्म हो जाएगी और जो एक परिवार सिस्टम है, फैमिली सिस्टम, जो वेस्टर्न वर्ल्ड में आज तक नहीं हुआ है। आपको मालूम है आज भी अमेरिका में singles are more than married, जो सिंगल्स हैं, तो जो संख्या है, number of singles are more than the married married people. हमारी स्थिति वो हो जाएगी और हम लोग बहुत प्रॉब्लम में आने वाले हैं। मानस, क्योंकि जो बच्चे जब पैदा, जो सिंगल पेरेंट के होते हैं, उनकी मानसिक स्थिति अलग होती है, ट्रॉमा से गुजरते हैं, फिर लड़ाई झगड़े फैमिली में बहुत सारे होते हैं। तो हिंदुस्तान को तोड़ना हो तो फैमिली को तोड़ो, फैमिली को तोड़ना हो तो ऐसे लॉज लेके आओ जो फैमिली को तोड़ा जाए। और मेरे हिसाब से law should not enter the bedroom. जिस भी देश में, जिस भी देश में, जिस भी काल में अगर लॉ बेडरूम के अंदर एंटर कर गया, उस दिन वो वो जो देश है वो अपने पतन की तरफ चला जाता है। और अगर मैरिटल रेप और ऐसी ऐसी और भी कुछ बेहुदा लॉज इंप्लीमेंट हो गए तो आप ये समझ लीजिए कि हमारे देश का क्या हो सकता है। तो बस ये मैं कहना चाहता हूँ कि आ, हमारे प्लीज नाजिर साहब ने बहुत अच्छा डिबेट छेड़ा है, आ, हम उनके विचारों से सहमत हैं और अगर राइट तरीके से हम उसकी बातचीत करें और आ, आ, उनका सम्मेलन, दोनों को उनका मेल करें, तो I think we can become a super power with with good judiciary and good justice.
निश्चित तौर पे आप दोनों मान्यवरों ने जो बात रखी और नज़ीर साहब ने जो कहा है उसके ऊपर अभी डिबेट होनी चाहिए। हमने ये छेड़ दिया है विषय और अलग अलग पहलुओं पर हम लोग चर्चा करते रहेंगे और भी शायद आगे चल के अलग अलग सवाल जो इसके ऊपर उठेंगे। और इसमें से एक निचोड़ ये निकाल सकते हैं कि अधिकार जो है वो हावी हो रहे कर्तव्य पर तो वो कहीं पे हम लोग को रोकना चाहिए और कर्तव्य जो है उसकी हम लोग को ध्यान में रखना होगा हर वक्त तो ये हम लोग वो प्राचीन न्यायशास्त्र जो है उसको न्याय दे सकते हैं, ऐसे मुझे लगता है। आप दोनों मान्यवर हमारे इस प्रोग्राम में आए और बहुत अच्छी डिबेट आपने की। बहुत बहुत धन्यवाद News Danka की तरफ़ से।
Mayank ji thank you for calling हम धन्यवाद आप, आपको करते हैं कि आपने हमको बुलाया और हमें एक मौका दिया हमारे विचारों को एक्सप्रेस करने का बताने का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
जी जी।